Welcome to AjitkR. आज के इस वीडियो में हम लोग दशमलव का भाग करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, इसमें थ्री में ज़ीरो पॉइंट सिक्स से divide करना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या है, तीन, तो यहाँ पर हम तीन को लिखेंगे। इसके बाद देखिए इसके बाद है ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो इसके नीचे में हम ज़ीरो दशमलव छः को लिख लेंगे। इसके बाद क्या करना है, तो देखिए इसके बाद इसमें से दशमलव को हटाना है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर से इस दशमलव को हटाएंगे तो इसके बदले में हमें ज़ीरो को लगाना होगा। तो देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद कितना संख्या है, तो यहाँ पर दशमलव के बाद एक संख्या है। तो देखिए यहाँ पर से हम दशमलव को हटा देंगे और इसके इस साइड में कितना संख्या है, तो देखिए इसके इस साइड में एक संख्या है, तो यहाँ पर हम एक ज़ीरो को लगा देंगे। अगर यहाँ पर दो संख्या रहता दशमलव के बाद तो यहाँ पर हम दो ज़ीरो को लगाते। अगर दशमलव के बाद तीन संख्या रहता तो यहाँ पर हम तीन ज़ीरो को लगाते। तो देखिए यहाँ पर दशमलव हट चुका है। अब ये है तीस और नीचे में है छः, तो इसे हम काट लेंगे। तो देखिए ये छः से कट जाएगा, छः कम छः, और इसे छः से काटेंगे तो पाँच बार में कट जाएगा, छः पंचे तीस। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर क्या आ गया, तो इसका आंसर आ गया पाँच। सेकेंड क्वेश्चन, तो देखिए इसमें वन पॉइंट टू एट में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट से divide करना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर है एक दशमलव दो आठ, तो इसे हम लिख लेंगे। तो यहाँ पर है एक दशमलव दो आठ और इसके बाद क्या है, तो इसे हम नीचे में लिख लेंगे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो आठ। अब क्या करना है, तो देखिए अब इसमें से दशमलव को हटाना है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर से इस दशमलव को हटाएंगे तो इसके नीचे में कितना ज़ीरो लगाएंगे, तो देखिए इसके बाद एक दो, दो संख्या है तो हम दो ज़ीरो को लगा देंगे। अब आगे देखिए, तो अब हमें यहाँ पर से दशमलव को हटाना है। तो यहाँ पर से इस दशमलव को हटाएंगे तो ऊपर में कितना ज़ीरो लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पर कितना संख्या है, ये दो ज़ीरो बाद में लिखें और पहले से क्या है दो संख्या है दशमलव के बाद में, तो हम यहाँ पर दो ज़ीरो को लिख लेंगे ऊपर में। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो कटने वाला संख्या है उसे काट लेना है, तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएगा और देखिए यहाँ पर बच गया एक सौ अट्ठाईस, ये दशमलव हट चुका है और यहाँ पर बच गया है आठ, ये दशमलव हट चुका है। अब देखिए ये चार से कट जाएगा तो इसे हम चार से काट लेंगे, चार दूना आठ और इसे चार से काटेंगे तो देखिए ये हो जाएगा चार तिया बारह और चार दूना आठ। फिर देखिए ये दो से कट जाएगा, दो एक कम दो और इसे दो से काटेंगे तो सोलह बार में कट जाएगा, सोलह दूना बत्तीस। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर कितना आ गया, तो यहाँ पर इसका आंसर आ गया सोलह।
तीसरा क्वेश्चन, तो देखिए इसमें 0.165 में 1.5 से divide करना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या है, तो यहाँ पर सबसे पहले है ज़ीरो दशमलव एक छः पाँच और इसके नीचे में क्या लिखेंगे, तो देखिए इसके नीचे में लिखेंगे एक दशमलव पाँच। अब देखिए यहाँ पर से इस दशमलव को हटाना है, तो अगर हम यहाँ पर से इस दशमलव को हटाएंगे तो इसके नीचे में कितना ज़ीरो लगाएंगे, तो देखिए इसके बाद है एक दो तीन, दशमलव के बाद तीन संख्या है, तो यहाँ पर हम एक दो तीन, तीन ज़ीरो को लगा देंगे। अब देखिए नीचे में दशमलव के बाद कितना संख्या है, तो यहाँ पर देखिए ये तीन ज़ीरो ये बाद में लिखे हैं, पहले से कितना संख्या है, तो दशमलव के इस साइड में एक संख्या है, तो हम इस दशमलव को हटा देंगे और ऊपर में एक ज़ीरो को लगा देंगे। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या उसे हम काट लेंगे, तो देखिए एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा। अब देखिए ये पंद्रह से कट जाएगा, इसे पंद्रह से काटेंगे तो पंद्रह एकम पंद्रह और ये दो ज़ीरो आ जाएगा, और इसे पंद्रह से काटेंगे तो देखिए पंद्रह एकम पंद्रह बच जाएगा एक पाँच पंद्रह, फिर हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह। तो देखिए ऊपर में कितना आ गया, तो ऊपर में आ गया ग्यारह और नीचे में कितना है, तो नीचे में है एक सौ। तो ग्यारह में हम एक सौ से भाग करेंगे तो कितना आएगा, तो देखिए यहाँ पर क्या है एक सौ, इसके नीचे में क्या है दो ज़ीरो, तो यहाँ पर से दो ज़ीरो को हटाएंगे तो दो अंक के बाद दशमलव लग जाएगा। तो देखिए ये क्या हो जाएगा ज़ीरो दशमलव वन वन, यानी कि ज़ीरो दशमलव एक एक, ये हो जाएगा इसका आंसर। चौथा क्वेश्चन, तो देखिए इसमें पैंतीस दशमलव एक चार में दो दशमलव आठ से भाग करना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या है, तो सबसे पहले यहाँ पर है पैंतीस दशमलव एक चार, तो इसे हम लिख लेंगे और इसके नीचे में क्या लिखेंगे, तो इसके नीचे में लिखेंगे दो दशमलव आठ। अब देखिए यहाँ पर से क्या करना है, दशमलव को हटाना है। तो यहाँ पर से अगर हम दशमलव को हटाएंगे तो इसके नीचे में कितना ज़ीरो लगाएंगे, तो देखिए एक दो, दशमलव के बाद दो संख्या है तो यहाँ पर हम दो ज़ीरो को लगा लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर दशमलव के बाद कितना संख्या है, ये दो ज़ीरो अभी में लिखे हैं और ये पहले से क्या है, एक संख्या है, तो यहाँ पर हम दशमलव को हटा देंगे और इसके बदले में हम एक ज़ीरो को लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो कटने वाला संख्या है उसे हम काट लेंगे, तो देखिए एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा।
अब देखिए यहाँ पर ये बच गया पैंतीस सौ चौदह और नीचे में बच गया दो सौ अस्सी, तो ये सात से कट जाएगा, तो इसे हम सात से काट लेंगे। तो देखिए सात से काटेंगे तो सात चौक हो जाएगा अट्ठाईस, चार बार में कटेगा और यहाँ पर एक ज़ीरो है तो एक ज़ीरो को लिखेंगे और इसे सात से काटेंगे तो देखिए ये हो जाएगा सात पचे पैंतीस, पाँच बार में कटेगा और यहाँ पर एक ज़ीरो को लगाएंगे और ये हो जाएगा सात दूना चौदह। तो देखिए यहाँ पर काटने के बाद ऊपर में आ गया है पाँच सौ दो और नीचे में कितना है तो नीचे में है चालीस, तो चालीस को लिख लेंगे। अब देखिए दो से कट जाएगा, बीस दूना चालीस और इसे दो से काटेंगे तो पच्चीस दूना पचास और दो एकम दो, फिर इसे हम दो से काट लेंगे तो ये हो जाएगा दस दूना बीस और इसे दो से काटेंगे तो कितना बार में कटेगा तो दो एकम दो हो जाएगा, ये बचेगा पाँच, दो दूना चार बचेगा एक ग्यारह, दो पंचे दस, फिर दो पंचे दस। तो देखिए यहाँ पर ऊपर में आ गया है एक सौ पच्चीस दशमलव पाँच और नीचे में क्या है तो नीचे में है दस। तो अब हमें क्या करना है, एक सौ पच्चीस दशमलव पाँच में दस से भाग करना है। तो देखिए इससे हम भाग करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए इस ज़ीरो को हटाएंगे तो एक अंक के बाद दशमलव आ जाएगा। तो देखिए एक सौ पच्चीस दशमलव पाँच में दस से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा बारह दशमलव पाँच पाँच। यहाँ पर से ज़ीरो को हटाएंगे तो ये क्या होगा, दशमलव एक अंक बढ़ जाएगा, तो बारह दशमलव पाँच पाँच ये हो जाएगा इसका आंसर। ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो चलिए इसे भी हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले इसमें इस दशमलव को हटाना है। तो देखिए यहाँ पर से अगर हम इस दशमलव को हटा देंगे तो इसके नीचे में कितना ज़ीरो लिखेंगे, तो देखिए दशमलव के बाद कितना संख्या है, तो एक दो तीन चार, दशमलव के बाद चार संख्या है तो नीचे में हम चार ज़ीरो को लगा देंगे, एक दो तीन चार। अब आगे देखिए यहाँ पर नीचे में दशमलव के बाद कितना संख्या है, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्या है, तो इस दशमलव को हटाकर ऊपर में हम पाँच जीरो को लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या उसे हम काट लेंगे। तो देखिए चार जीरो से चार जीरो कट जाएगा और ऊपर में बच गया दो सौ चालीस और नीचे में बच गया आठ, तो ये आठ से कट जाएगा, आठ एक कम आठ और इसे आठ से काटेंगे तो आठ त्रिक हो जाएगा चौबीस और एक ज़ीरो है तो ज़ीरो। तो देखिए इसे काटने के बाद कितना आ गया, तो इसे काटने के बाद आ गया तीस, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।